कि नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube Channel और अब्येक्टिव सेंटर पर जितने भी कोशन बनेंगे उसके बारे में भी तो आज दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे नान प्रेशर वेल्डिंग जो हमारा वेल्डिंग का अगला भाग था यहां पर हम लोग पढ़ेंगे नान प्रेशर वेल्डिंग तो नान प्रेसर वेल्डिंग के बारे में हम लोग यहां पर देखने वाले हैं नान प्रेसर वेल्डिंग जो होता है दोस्तों इसको हम लोग बोलते हैं दूसरा जो नाम है इसका वह है दोस्तों फ्यूजन वेल्डिंग ठीक कॉनसा वेल्डिंग तो इसको हम लोग बोलते हैं फ्यूजन वेल्डिंग तो नान प्रेसर वेल्डिंग का दूसरा नाम फ्यूजन वेल्डिंग अब कोई कहें हिंदी में क्या बोलेंगे तो फ्यूजन विल्डिंग को हम लोग बोलते हैं क्या तो उसे हम लोग बोलते हैं दोस्तों विखंडन विल्डिंग कौन सा विखंडन विल्डिंग विखंडन वेल्डिंग तो आपको कोई भी नाम मिल जाएगा तो यह हो गया अब दोस्तों इसके बारे में कुछ important चीज़ें आपको याद रखनी है वो मैं अब यहां पर आपको बताने वाला हूं जैसे कि दोस्तों यहां पर पहला पहला देखिए क्या है कि इस विधी में दोस्तों हम लोग क्या करते हैं कि welding किये जाने वाले किनारों को हम लोग क्या करते हैं गरम करके पहले पिगलाते हैं ठीक जैसे किसी भी चीज़ के जैसे कि यह कोई पार्ट है ठीक यह कोई वर्कपीस है अगर दोस्तों हमको अगर इसे fusion welding के दोवरा अगर इसको गरम करना है मतलब welding करना है तो इसको जो किनारे रहेंगे दोस्तों इसको हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले किनारों को गरम करेंगे गरम करने के बाद दोस्तों इसको हम लोग क्या करेंगे पिखला लेंगे ठिक यानि कि जो किनारा हमको वेल्डिंग करना रहेगा इसको हम लोग क्या करेंगे यहां पर पिखलाएंगे पिखला, पिखलाएंगे, ठीक, तो सबसे पहले हम लोग इसको क्या करेंगे, किनारों को पिखला लेंगे, और इसके बाद दोस्तों, इसमें हम लोग फिलर मटेरियल का भी हम लोग उपर से डालते हैं, उपर से क्या डालेंगे, फिलर मटेरियल, फिलर मटेरियल, ठीक, तो हम लोग दोस्तों अम लोग फिलर माटेरियल का पर हुआ करते हैं, यह तो मैंने आपको ऊपर ही बता दिया, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे? फिलर material यूज़ करेंगे, ठीक, फिर blur material यूज़, तीसरा इसमें अब देखें क्या रहेगा, तीसरा ये रहेगा दोस्तों, हम लोग इसमें shielding gas, phalux क्या करता है, पिखले हुए material को बातावरन से बचाता है, तीसमें हम लोग shielding gas भी यूज़ करेंगे, ठीक, तो shielding gas, जो रहेगा यहाँ पर, shielding gas और दोस्तों, phalux, जो रहेगा दोस्तों, ये क्या होगा, कि पिखले हुए जो भी material रहेंगे, दोस्तों, पिखले हुए material, तो क्या करता है, वातावरन के समपर्क से बचाता है, तो यह हो गया, आफ इसको हम लोग उपर कर दें, अब देखिए, चौथे नमबर पर है, यहाँ पर आब आब लोग देखिए, क्या पढ़ना है, चौथे नमबर, सब्सक्राइब गया दोस्तों, हम लोग psilid mechanics के रूप में हम लोग किसका परियूग करेंगे इहां पर स्टेशल admin essentially वे कि यूप करेंगे वो हमारा क्या रहेगा तो वो रहेगा दूस्तों Shilding Gas के रूप में हम लोग निस्क्री ये gas का परियोब करेंगे अब देखिए निस्क्री गैस में हम लोग किसका किसका यूज कर सकते हैं आरगन का यूज कर सकते हैं ठीक हिलियम का या फिर यूज कर सकते हैं यह हमारा निस्क्री गैस है, तो सिल्डिंग गैस के रूप में हम लोग निस्क्री गैस यूज करेंगे, जो कि आरगन या फिर हिलियम यूज कर सकते हैं, यहां पर जो आरगान रहते हैं इसको दोस्तों हम लोग क्या करते हैं दस से बीस परसेंट ही हम लोग क्या करते हैं यूज मिलेते हैं यानि कि दस से बीस परसेंट हम लोग पडियोग करते हैं ठीप तो यह हो गया अब देखिए दोस्तों अगला क्या है अब यहां पर पांचमा नमबर जो है तो देखिए अब पांचमा जो नमबर है उसमें हम लोग क्या आप देखने वाले हैं यहां पर देखिए इसमें हम लोग दोस्तों फलक्स भी वेल्डिंग पदार्थ को क्या करता है वातावरान से बचाता है तो इसमें हमने आपको बता यहां पर दोस्तों हमारा Flux यूज होगा यह क्या करेगा जो भी हमारा वैलडिंग पदार्थ रहेगा इसको क्या करेगा दोस्तों वातावरान से ये भी हम लोग shielding gas और flux यह सब यूज़ करते हैं welding पदात को बातावरांट से बचाने के लिए अब देखिए यहाँ पर दोस्तों यह आपका प्वांचम हो गया अब इसके बाद छठा नंबर आपको याद रखना है कि इसमें दोस्तों हम लोग यह जो फलक्स यूज़ करते हैं welding पदात को बातारंट से बचाना के लिए इसमें दोस्तों हम लोग क्या क्या यूज़ कर सकते हैं जैसे कि हम लोग बता दें यहाँ पर silicon यूज़ कर सकते हैं silicon तो फलक्स को रूप में हम लोग silicon यूज़ करेंगे रेत यूज़ करेंगे सुहागा यूज़ करेंगे ठीक और देखिए और क्या यूज़ कर सकते हैं aluminum भी यूज़ कर सकते हैं aluminum and magnesium ठीक इन सब के दोस्तों क्या होना चाहिए आकसाइड होना चाहिए ठीक तो यह हम लोग यूज़ करते हैं किसके रूप में तो फलक्स जो होता है वेल्डेक पदार को बातावरान से बजाता है और फलक्स के रूप में दोस्तों हम लोग silicon, red, सुहागा, aluminum और magnesium के आकसाइड हम लोग यूज़ करते हैं ठीक और देखिए और देखिए यहाँ पर इसको हम थोड़ा उपर कर दें तो यहाँ पर देखिए जो भी हमारा आगे जो material जो भी रहता है जैसे कि फलक्स, code, wire, electrode दो पर करके होते हैं तो यहाँ पर देखिए जो फलक्स यूज़ करेंगे तो यहाँ पर देखिए फलक्स के बारे में बता दूँ जो फलक्स होते हैं दोस्तों यह core, wire, electrode दोस्तों जो होते हैं यह हमारे दो परकार के होते हैं कौन कौन से होते हैं देखिए दोस्तों इसमें पहला एक तो रहेगा आपका यह नमबर यह आपका रहेगा self-sealed तो सेल्फ सील्डेड दूसरा जो रहेगा दोस्तों वो हमारा रहता है गैस सील्डेड तो यह हो गया अब देखिए गैस सील्डेड में जो सील्डेंग के लिए दोस्तों हम लोग एक अलग सुरूत की आव सकता होती है जबकि जो सेल्फ सील्डेड रहता है इसमें जो इलेक्ट्रोड के जलने से निकलने वाले जो गैस होते हैं उसे से मॉल्टन माटेरियल पूल को हम लोग प्रोटेक्शन देते हैं ठीक तो यही दोनों अंतर है सेल्फ सील्ड और गैस सील्ड में अंतर ठीक तो आप याद रख पूल रहता है उसको क्या करता है प्रोटेक्शन यानि कि सुरच्छा प्रदान करता है ठीक तो यह है दोस्तों अब यह हो गया है दोस्तों हमारा सील्डिंग के बारे में और फ्लक्स के बारे में और फ्योजन वेल्डिंग के बारे में अब दोस्तों हम लोग जानेंगे कि जो हमारा welding रहता है इसके परकार के बारे में ठीक तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको यह आपको बताया ही है कि non-pressure welding के बारे में ठीक अब इसका दोस्तों हम लोग क्या करेंगे वर्गी करन देखेंगे ठीक यह तो हो गया दोस्तों इसके बारे में अब आगले पेज पर हम लोग दोस्तों से लेंगे तो यह हो गया दोस्तों हमारा दूसरा पेज अब देखिए fusion welding को मैंने आपको बताया थे दोस्तों कि fusion welding जिसको कि हम लोग बोलते हैं जो हमारा होता है नान प्रेसर वेल्डिंग एक बार यहां पर फिर से वर्गी करण करूंगा दूस्तों तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं fusion welding नान प्रेसर वेल्डिंग को fusion welding एख घक अब इसको दोस्तों तीन पार्ट में इसको बाटा जाएगा Тिन पार्ट कॉन-काउन तो यहां पहला जो आपका रहेगा दोस्तों वह आपका रहेगा ठर्मिट वर्डिंग अब दोस्तों हम लोग यहां जो पढ़ेंगे ऐख फर्मिट 3 व्लडिंग थे दोस्तों आपका एक ermi है तो यह हम लोग दोस्तों इसको तीन दीन में कवर करेंगे क्यों कि यह काफी बड़ा चैप्टर है घर मिट वेल्डिंग इसको एक दिन में पढ़र हैं अजया जो रहता है इसके यन सतर यह तो जो हमारा चूंट के शोड़े करें चेघन से license Orient और गैस वेल्दिंग दो आज भी जादा बड़ा है छहाँ तो थ्फरिमिट वेल्डिंग़ के वारे में दोस्तों आज हम लोग स्टार्ट करेंगे तो दोस्तों ये तो वारगी करण के बारे में हो गया और आज दोस्तों हम लोग यहां पर पढ़ेंगे थर्मिट वेल्डिंग के बारे में ठीक आज इसे हम लोग कम्प्लेट कर लेते हैं तो चलिए यहां पर जो देखिए यह हमारा दोस्तों थर्मिट वेल्डिंग ठेक, थर्मिट विल्दिंग के बारे में मैं आपको बता दू दोस्तों यह फीगर है थर्मिट विल्डिंग का, थर्मिट विल्डिंग प्रासिस यहां पर बताये कहा हैं, तो देखे, इस बिधी में दोस्तों हमलोग ऐलमूनियम और जो हमारा फेरस अकसाइड होता है इसको दोस्तों हम लोग एक और तीन के अनौपातमे में इस तरहनी लें करके उसे हम लोग क्या करते हैं, इंगनेट करते हैं, तो यहां पर मैं पहला चीजा आपको बता दू, कि इस विध्य में हमलोग क्या करतेंगे, हल्मुनियust, नेगे और क्या लेंगे फेरस आकसाइड ठीक फेरस आकसाइड अब फेरस आकसाइड दोस्तों देखिए आप कई इसके रूप में होते हैं तो फेरस आकसाइड लेंगे कितने के अनुपात में तो एक अनुपात तीन के अनुपात में एक अनुपात तीन के अनुपात में ठीक एल्मोनियम तो था फे तो यह होगे दोस्तों मिस्त्रन को लेकर के हम लोग क्या करेंगे इगनाइट करेंगे देखिए यहाँ पर जैसे कि यह जलाया गया है यहाँ पर देख सकते हैं हीटिंग गेट दिया गया है तो यहाँ पर इसको हम लोग क्या करते हैं इगनाइट करते हैं यानि कि जलाते हैं तो एल्मॉनियम तथा फिरस आक्साइड को एक अनुपात तीन के अनुपात में मिस्रण को ले करके हम लोग क्या करते हैं इगनाइट करते हैं ठीक कि अगर नाइड करते हैं यानि कि जलाते हैं यह हो गया जिससे किया होता है दोस्तों विल्डिंग करना है यह जो फिगर बनाएगे यह रेल की पट्री का है जैसे कि यह यहां पर रेल की पट्री है और यह रेल की पट्री है दोनों रेल की पट्रीयों को अगर वीच में जोड़ाना है तो हम लोग क्या करेंगी इसको दोस्तों यहां पर हम लोग रेजर और रनर का भी इसमें हम लोग दोस्तों यूज करते हैं तो क्या करेंगी इस तरह से जैसे पर फिगर में बताया गया है, इस तरह से इसको हम लोग set कर लेते हैं, यहां पर देखिए, जैसे कि यह साइड साइड से आपको दिखाया गया है, यहां पर देखिए, यह देखिए, आपको यह दोस्तों side से दिखाया गया है, मतलब सामने से, यह आपका rail की पटरी है, इसको दोस्तों Side Cutting यहां पर देखिए यह जो रियल की पटरी होती है उसके यहां पर Cutting को बताया गया है कि आपको कैसे जोड़ना है टेक तो इसके बारे में यहां पर यह पताया गया है तो हम लोग क्या करेंगे एल्मुनियम और फिरस आकसाइड को क्या करते हैं कनुपाते तेन के मिस्रण में इसको ले करके इगनाइट यानि की जलाते हैं और जैसे जलाएंगे तो जो हमारा फिरस आकसाइड और यह तरवित वस्त हमें आ जाता है तिक और इस और इसमें हम लोग फिलर मैटेरियल का भी की तरह और हम लोग इसको फिलर मैटेरियल की तरह यूज करते हैं यहां पर देखिए अल्मुनियम आकसाइड यहां पर सलैक दिये है यहां पर देखिए और यह मॉल्टन आयरन यही तो है देखिए यहां पर यह एल्मुनियम कितना रहेगा एक रहेगा इसलिए अल्मुनि क्या है आपको सब्सक्राइब यानि कि प्रिगला हुगा आरच तो यहाँ पर है फेरस अप्सकाट एलमॉनियम और फेरस अप्सक्राइब कितने कनुपात में एक और तीन कनुपात जैसा कि आप लोग स्फ़ीगर में ही आप लोग खुझी देख सकते हैं कि एक अर्फ तिन के अनुपात में आपको दिख रहा है ठीग एक तो एक अर्फ तीन का नूपात अप्छित जो दिख रहा है तो यह अलगूनियम का है नीच़े आप कैसा है आयरण यानले कि एक। वबद यहमारा द्रववास्था में आएगा द्रववास्था में जब आजएका तो इसको दोस्तों हम लोग यहां पर गयपदेखें याँ यहां पर यहां पर यहां कि यहां प erこれिंग करना रहे वहां पर यह जो भी the Northern रहेगा आपका molten iron और oxide का जो भी mixture रहेगा दर्वेत अवस्था में वहाँ पर जाके अपना weld कर लेता है तो यहीं इसका में प्रासेस है और इसको दोस्तों हम लोग जो aluminum और molten iron रहता है जी दोस्तों हमारा फिलर material की तरह यूज होता है तो इससे भी आपको याद रखना है कि aluminum और फिर अवस्था में आने के बाद दोस्तों हम लोग इसको क्या करेंगे ऐजे फिलर material के रूप में यूज करेंगे और जोड़ेने वारी सत्ता है पर दोस्तों हमtheer पर देखिये इस तरह से यहां से जोड़ना रहता हो छाला पर हम लोग public पहुंचा देते हैं ठीक यहां पर देखिए जैसरी की पत्री है नblowing पर इसको जो ख्रास सेक्शन देखेंगे तो यहां पर इसतरह से रेल की पट्री रहती है न तो इसको देखें किनारे-किनारे चार उत पर देखी यहां पर एक जो रेड कलर के यह जो दिख रहा है न यहीं मॉल्टेन मेटल है यानि कि आलमूनियम और IP вес और द्रावस्थम यह क्या करेंगे उपर समलक डालेंगे और यह बीच में दोस्तों एक खाँचा बना हुआ है और यहां पर यह क्या होगा ऐसे चार उत्रब से घेर लेगा क्योंकि यह द्राव वास्ताम है यह पटरी जो रहेगा उसके चारों तरफ यह घेर लेगा जो घेर लेगा तो यह क्या होगा जो भी क्या प्राइगा इस चारों तरफ से अपना भर लेगा ठीक तो और यहीं से आपका क्या होगा कि यह आपका welding complete हो जाता है तो यही दोस्तों इसका process है thermit welding का तो यह आप लोगों समझ में आ गया होगा आप इसमें पूचेगा दोस्तों reaction भी कभी कभी आप से पूच लेगा कि reaction कैसे होगा तो process मैंने आपको बता दिया है क्या होगा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जैसे कि aluminium एक अनुपात्म में रहेगा और जो molten iron यानि कि फेरस oxide रहेगा तीन के अनुपात्म में रहेगा और इसको दोस्तों हम लोग क्या करेंगे ignite करेंगे तो यानि कि जलाएंगे ignite जब करेंगे दोस्तों यानि कि हीट देंगे तो यह हमारे द्रव आवस्ते में आजाएगा दोस्तों कि यहाँ पर देखे इस त्रह से हम लोग उपर से डालेंगे बाकि यह सब दोस्तों हम लोग सांचा बनाए ही रहते हैं अब क्या करेंगे यहाँ से जब डालेंगे तो जो पट्री रहेगी इसके चारो तरफ है क्या है गैप रहता है और इसी गैप हमें दोस्तों यह जाके जो भी हमारा material रहता है λεमूनियम आएरन यह जो दरावस्ते में रहता है अज एप टोर्बे में यूज होता है यह दोस्तों इसका working है अब इसमें अंदर reaction किस तरह का होगा इसके बारे में अब ज्यादा question पूंचता है तो अब इसके बारे में मैं आपको बता दूँ तो चलिए अब इसके बारे में हम लोग अब यह देखिए अगले page पर हम लोग चल लेते हैं तो देखिए दोस्तों इसमें दोस्तों देखिए अलग-अलग जगाएं पर जैसे रहेगा material उसी तरह से काम होगा तो यहाँ पर दोस्तों तीन तरह का हम लोग यूज करेंगे जैसे कि आपको मैं यहाँ पर देखिए insert देखिए कौन से reaction बनेगा तो देखिए मैंने आपको बताया था कि इसमें हम लोग क्या लेंगे iron oxide लेंगे तो iron oxide है दोस्तों यह आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं iron oxide लेंगे पलस aluminum लेंगे तो यह हमारा क्या बनेगा aluminum oxide बनेगा और iron बनेगा पलस यहाँ पर heat generate होगा ठीक तो अब इसमें देखिए आप लोग अगर देखेंगे तो यहाँ पर जो ferrous है Feo तो ferrous oxide और aluminum यह दोनों मिलके aluminum oxide Al2O3 बनाएगा पलस 3 या पलस 880 kJ यहाँ पर हमें क्या प्राप्त होगी ऊर्जा प्राप्त होगी ठीक तो एक reaction यह बनेगा यानि कि या तो आपके एक्जाम में यह reaction आज सकता है यह फिर दोस्तों आपके पास देखेंगे यह फेरous oxide और यह दोस्तों आपका है Fe2O3 ठीक यह भी है दोस्तों आपका फेरous oxide पलस 2 aluminum यह बनाएगा क्या आपका तो यह आपका क्या हो जाएगा टू यह और आट सो पचास किलो जूल उपर वाले में देखिए जब आपका Fe2O रहेगा तो 880 किलो जूल प्राप्त होगा उर्जा जब आपका Fe2O3 रहेगा तो आपका 850 किलो जूल उर्जा प्राप्त होगा बाकी यह जो reaction है दोस्तों जो उत्पाद प्राप्त होगा ना वो आपका सेम रहेगा जैसे यहां पर 3F रहेगा इसमें 2F रहेगा और उपर वाले में 880 किलो जूल मिलेगा और नीचे वाले जो है इसमें 850 किलो जूल बनेगा ठीक बाकी एक reaction और होते है जैसे कि यह आपका लह आकसाइड है लह आकसाइड और नीचे आपका फेरस आकसाइड और एक होते है तो फेरिक आकसाइड जो होता है उसका फर्मूला होता है F2O3 आप तो यह भी तो रियक्शन कर सकता है क्योंकि दोस्तों हम लोग जो भी यूज करेंगे किसी भी अनुपात में रहेगा तो यह आपको जैसे यह आपका फेरी का अकसाइड है तो यहाँ पर तो आयरान अकसाइड और अलमुनियम अब इसमें भी अलमुनियम आपका दो अब इसमें साय चीजें जब बनाएगा, तो यहाँ पर देखिए को कि अलटु ओधिल बनाएगा प्लास एस ए भी वी बनाएगा और इसके बाद इसमें भी तो यहाँ पर्द प्राफ्ण होगी इसमें दोस्तों जो ऊर्जण प्रव्ट होगा यह साथ संअरान 97 दस मलश्य किलो कैलोरी उर्जा प्राप्त होगा तो यह हो गया उर्जा इसके बारे में अब इसका अगर दोस्तों इक्वेशन अगर बैलेंस करने के लिए बोलेगा तो 3F2O3 हो जाएगा अलमुनियम आपका 8 हो जाएगा और इसके बाद जो यहां पर लया यहां पर रहेगा तो इसके बारे में तो तीनो रियक्षेन आपको याद रखना है ग्जाम में एक्ञा सकताया तो यहां यह गया है reaction के बारे में अब देखिए यह जो मिस्त्रन होता है दोस्तों ignite होने पर 100 thermic reaction होती है जिससे दोस्तों क्या होता है 31 degree Celsius पर जो temperature होता है 2750 degree Celsius पहुंच जाता है तो यह भी आपको लिख लेना है तो अगला लिखिएगा जिसके मैं इसे दूसरा नमबर डाल देता हूं रहेगा इसको हम लोग ignite करेंगे इगनाइट होने पर तो देखिए यह लिख लिए आप लोग कि यह मिस्त्रन इगनाइट होने पर एक 100 thermic reaction यानि कि उस्मा छेपी यहां पर दोस्तों यह उस्मा निकल ला है इसमा जो निकलेगा उसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं इसमा छे डी रीकशन अगार यह हूए दोस्तों अगर बाहर निकलता हो निकल ला है ना उसमा 6P reaction है अगर यह बाहर से उसमा लेता तो यह उसमा सोसी हो जाता तो यहां पर निकल ला है तो उसमा 6P Alp करिया होता है यहां पर ठिक तैक तो और जिसके कराण क्या होता है कि 30 degrees Celsius पर Temperature होते दोस्तों वह 2750 degrees Celsius पर पहुंच जाता है तो हम लोग 30 30 सए तिनस डिगरी सेट Kita यहां पर बिर जो होता है इस से क्या होता है जो हमारा उसमा सोसी हिहां पर जे आठ गुली यह सब जो उसमा दोस्तों बाहर निकलेगा तो इससे के आओगा टमप्रेचर तो बढ़ेगा ही जिसके करण जो उर्जय होगा दोस्तों जो टमप्रेचर होगा वह 2750 डिग्री सल्सेस पर पहुँच जाता है अब देखिए आग क्या है इसमें है दोस्तों कि इसमें इसमें तो हमने आपको बता दिया है कि इगनाइट होने पर दोस्तों एकसो थर्मिक रियक्शन देता है जिससे 30 डिग्री सेल्सेस पर ही 2750 डिग्री सेल्सेस पर इसका टमप्रेचर पहुँच जाता है और इसमें दोस्तों हम लोग इगनीशन मैगनीसियम दात के अधात के रीबन के द्वारा आँगो ठीक रीबन के द्वारा कराते हैं और इस वेल्डिंग में दोस्तों क्या होता है कि काश्टिंग की तरह है जो हम लोग क्या करते हैं कि रुनर और राज़र का भी यूज करते हैं जैसे कि मैंने आपको दिखाया था रनर और राइजर यहां पर दोस्तों देखिए राइजर और रनर यह जो है दोस्तों यहां पर मैंने आपको बताया है यह देखिए यहां पर रनर है यह रनर है और यहां पर आपका यह राइजर है तो यहां पर राइजर दोनों का पर्यूग हम दोस्तों यहां यहां पर करते हैं तो इगनिसम धहत को रीबन के द्वारा कराते हैं है और चौत है यहां पर लिखिए आप लोग कि इस करते हैं यहां पर यह भी लिख लिए इस में को काश्टिंग यानि कि जब हम लोग धलाईय करते हैं यानि कि वो भी करते हैं धलाईय यानि कि काश्टिंग करते हैं जैसे कि धलावा लोहाय बनाते हैं या फिर कुछ करते हैं तो काश्टिंग यहां पर होता है ना उसी तरह से दोस्तों काश्टिंग की तरह हैं हम लोग क्या करेंगे कि र यूज करते हैं तो इस तरह से पूछेगा कि वह अगाउंस वेल्डिंग है जिसमें हम लोग राणर आग राजर कभी यूज करते हैं ताश्टिंग की तरह हैं तो यह होगा दोस्तों हमारा थर्मिट वेल्डिंग एक चीजे दोस्तों यहां पर कोई भी चीजें आप लोग मिस मत करिएगा तो यह हो गया अब आगे देखिए यहां ठीक भारी पाई प्रेल पर्ट्री साफ्था आधके अपरेगा हम लोग वेल्डिंग के रूप में करते हैं थर्मिट वेल्डिंग में तो यह होगा दोस्तों रियक्शन के भी बारे में तो ठाहिए तो ठाहिए तो यह तो घृट्र्ट वेल्डिंग दोस्तों एक आशाव प्रकेर्टिया होता है जिसमें हम लोग दोस्तों के द्वारा ही तो यह भी याद रखिएगा हो सकतो किसी एक्जाम में पूछ ले कुछ तो थर्मिट वेल्डिंग में हम लोग क्या करता है कि केमिकल रियक्षन के द्वारा कि वेल्डिंग होता है और दोस्तों यहाद रखें है ठरमिट के बारे में घरमिट वेल्डिंग में घरमिट वेल्डिंग में याद पहला यहां पर इक्षथा चीजह है यह कि धाथ पौडर के रूप में हम लोग किसका Eug buenos करेंगे तो धात पाऊदर कि रूप में कि किसका यूज़ करेंगे तो Religion यह फिर मेगनिसियम अलिमूनियम तथा मेगनिसियम का पर्यूग करते हैं हम लोग धात पाउडर के रूप में दोस्तरा यहाँ पर लिख लेजिए कि धात आकसाइड के रूप में धात आकसाइड के रूप में हम लोग किसका यूज़ करेंगे तो दोस्तों iron. यनि कि लोहा का पढ़्यूग करेंगे. तीसरे यहां पर लिखिये दोस्तों कि जो धातू पाउडर रहेगा. धातू पाउडर फल्स धातू आक्साइड यह कितने अनुपात में रहेगा? मैंने आपको बताय था एक अनुपाते तीन के अनुपात में एक और तीन मैंने आपको बताया है ना एक अनुपाते तीन के अनुपात में कि एल्मुनियम यहाँ पर देखे धात पौडर यही तो है एल्मुनियम है एल्मुनियम कितना रहेगा तो एक रहेगा धात्व आक्साइट कितना रहेगा यानि कि लोहक हमारा कितना रहता है तीन के अनुपात में रहता है तो एक अनुपाते तीन के अनुपात में रहता है अगर एक परसेंटेज की बात करें तो धात्व पाउडर हमारा कितना रहेगा पचीस परसेंट और इसका काम लोग पूरा जितना है इसका तो देखें क्या प्रैसरнесक्र वील्डिंक नान प्रैसर वेल्डिंग की बोलते हैं फ्यूजन फ्यूजन विल्डिंक को हम लोग दूसरा नाम करेंगे बिखंडम रोज Ole ड़ेंगे आप दखें छी करेंगे और ती हम लोगं क्या करेंगे करेंगे existing gas isainen में यूज होगा जोकी प्रिगले मेटरीय को क्या करती है दोस्तों यह कि प्रयोग करेंगे जैसलिय। इस हमें धस करते हैं ऑच ऑब यहां पर देखिए फलक्स जो होता है दोस्तों यह हमारा वेल्डिंग पदार्थ को किया करता है वाता वरान से बचाने का कारिए टीक थीक फलक्स भी बचाएगा और जो सीलिडिंग गेसरे एगा वो भी क्या होगा ये वह भी बचाता है वातावरान के ुव्राइट अब देखिए फलक्स के रूप में दोस्तों हम लोग किसका यूज करते हैं सिलिकान रेत और सुघागा अलगूनियम और मैगनीसियम का आकसड हम लोग यूज करते हैं फलक्स के रूप में और देखिए फलक्स जो होता है दोस्तों यह कोर वायर इलेक्रोड जो होते हैं दो होते हैं पैंपर लोग क्या है कि नान प्रेसर विल्डि विल्डिंग के बारे में यह टीनוס फ्राकर के बढड जाएंगे एक Thermite Welding, दूसरा Spark Holding, और तिसरा Gas Welding के बारे मैं हमने पढ़ लिया है, तो हम लोग आज पढ़ेंगे, बाक्षी आर्क ठीका पढ़ेंगे, जो कि drittyes में रहते हमारा एक शावाथ में, पोपात में रहेगा या 25-75 के पर सइन्टेज में रहेगा, तो इसी को हम हम लोग क्या करते हैं मिस्टरन को ले करके उसको हम लोग दोस्तों करते हैं इगनाइट करने से अमपर यह कर लेते हैं तो यह घूप करना है पर स Reynolds का मुंबbes क्या है जैसे कि कास्टिंग क अम लोग जैसे हम छो करते हैं उसी तो यहां पर दोस्तों देख सकते हैं इस तरह से दोस्तों यह आपका थर्मिट वेल्डिंग का वर्किंग प्रिंस्पल है अब इसके बाद आगे चलते हैं देखिए दोस्तों इस विसमें दोस्तों जब यह हमारा सब कुछ करेंगे तो इसमें तीन त्रहकर रियक्सण होगा जो ऐसा कि इसमें जो रियक्सण होका आईरन आकसाइड और यह आपस में मिलेंगे दोस्तों तो अलमूनियम आकसाड तो फोर यहां पर फेरस प्राप्त होगा और आपको और अब दोस्तों यहां पर देखिए यह जो मिस्तर होगा दोस्तों इगनाइट होने पर एक एकसो थर्मिक रियक्षन देता है यहां पर देखिए यह क्या है दोस्तों पला स लिखा है नहीं कि यह उसमा बाहर निखलेगे यानि की फिट जनरेट होगा तो यह हमारा उसमा शेपी हैं अगर यह वातवरान से उसमा अगर खुद लेती तो यह उसमा सोसी अभद करिया कहला तो ठीक तो एक सो थर्मिक रियक्शन यानि कुस्मा छेपी अब करिया होती है जिससे क्या होता है तिस डिग्री सेलसेस पर टंप्रेचर होता है बहुत ज्यादा टंप्रेचर बढ़ जाता है तो और देखिए इगनाइट होने के बाद सब्सक्राइब खेए चैपनाइट हमगें वह योडग वाये कने आमई के लिगान के आप तो ड confess Culture किया पर नम्यूंग करते हैं और सब्सक्राइब कर और यह अंदोर명 कास्टिग करते हैं और सब्सक्राइब के हैं योगे maior के लिए ने araशा देआ हैं करते हैं ठीक तो और देखिए और ये दोस्तों हम लोगों कि क्या करेगा केमिकली रियक्शन के द्वारा ये वेल्डिंग होते हैं ठीक तो पूछे का एक्जाम में कि ऐसा का वेल्डिंग है जिसमें केमिकली रियक्शन के द्वारा वेल्डिंग होता है तो होता है थर्मिट ठिक, thermit welding में क्या होता है कि जो भी धात के powder रहते हैं दोस्तों, उसमें हम लोग धात powder के रूपे में aluminium और magnesium का यूज करते हैं, ठिक, जैसे कि मैंने आपको दिखाया ही है, चितर में तो उसमें aluminium यूज किया गया था, तो aluminium रहेगा, तो aluminium जो रहेगा हमारा एक अनुपात में रहेगा, और जो धात्व आकसाइट के रूप में दोस्तों, आपका थर्मिट welding से बनेगा, इससे ज्यादा आपको कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, मैंने आपको डिटेल में इतना बता दिया है, बाकी आप दोस्तो बचा क्या है, तो welding में अब यहीं बचा है कि आगले चैप्टर में अब हम लोग उसेंगे, जो कि दोस्तों हमारा रहेगा, आरक welding, और इसके बाद दोस्तों हमारा क्या रहेगा, गैस वेट, इसको एक एक दिन हम लोग पढ़ेंगे, ठीक, तो यह दोस्तों अगर वीडियो